Hello everyone, आज हम पढ़ेंगे about federalism ये chapter पढ़ने के लिए I'll give you a lot of examples ताकि आपको समझ में आए कि actual में ये work कैसे करता है So, let's get started World में कितनी सारी countries है और इन सब का कोई ना कोई leader होता है जो इन countries को govern करते हैं या तो वो prime minister हो सकते हैं या फिर president तो इनका काम होता है कि पूरी country के लिए सोचना कि हम कैसे अपनी country को better बना सकते हैं ये जो countries हैं, ये काफी बड़ी होती हैं और बहुत सी countries में काफी diversity होती है तो country को अच्छे से कवरन करने के लिए हम country को states में बाटते हैं और states भी काफी बड़े-बड़े होते हैं इंडिया के states इतने बड़े-बड़े हैं कि यॉरप की countries पी उनसे छोटी होंगी फर एक्जामपल महराश्र की बात करें तो अगर कोई इनसान Mumbai में रहता है और दूसरा कोई नाशिक के कोई गाव में रहता है तो दोनों हैं तो same ही state में बट क्या उनकी local problem same होंगी Mumbai वाले को problem होगी कि यहाँ पे traffic बहुत होता है और जो इनसान नाशिक के गाव में रहता है तो इसको problem है कि हमारे याँ road बना दो तो इन दोनों की local problem काफी अलग है जबकि वो एक ही state में रह रहे हैं इसलिए हम एक third level बनाते हैं government का जो की होता है local government local government के बात हम आगे करेंगे तो इस अब तो ठीक है बट federalism क्या होता है federalism is a system of government in which the power is divided between a central authority and various constituent units of the country यानि कि जब हम power को बाटेंगे central government और state government में तो उसे हम कहते हैं federalism यानि कि आपको power बाटना जरूरी है तब ही होगा federalism जैसे कि श्रीलंका में as we read वो unitary government है but वहाँ भी state government और local government होती है but वहाँ पे state government के पास power नहीं है खुद से decision लेने की उसको जो भी काम है वो central government से पूच के करना है तो इसलिए वहाँ पे federalism नहीं है in fact बहुत ही कम countries ऐसी है जहाँ federal government है सिर्फ 25 country है जहाँ पे federal government है हमारे भारत में क्या है? हमारे आप federal system है जो unitary government होती है उसमें सारा power union government के पास रहता है बट जो federal government होती है उनमें कही-कही जगा central government को ज़ादा power होता है और कहीं-कहीं जगा state government को ज़ादा power होता है जिसकी वज़स से सारी countries में अलग-अलग तरह का हमें federal system दिखता है इसको समझने के लिए Australia और India का example लेते हैं ये दोनों ही Britain की colony थी British Empire का part थी है Australia को हमसे थोड़ा टाइम पहले independence मिल गई हमें थोड़ा लेट में मिली बट जब अंग्रेज जाने लगे थे हमारे यहां से आपको पता होगा हमारे देश को उन्होंने divide कर दिया था सेम उन्होंने Australia के साथ भी ऐसा ही किया था जब वहां से अंग्रेज गए तो Australia अगर वह चाहते तो यह स्टेट अपनी अलग-अलग country हो सकती थी बट इन्होंने decide कि हम एक साथ आकर एक union बनाएंगे Australia का हमारे हां क्या था हमारा भारत हो हमेशा से एक ही देश रहा है बट हमारे बीच में यह division पैदा कर दिया गया था तो हमारे यहाँ पे जो leaders थे वो चाहते थे कि हमारी country एक साथ जुड कर रहे हैं we didn't want कि हमारे वापस से कोई division हो तो ऐसे में हमें federalism के दो type दिखाई देते हैं एक होता है coming together और दूसरा होता है holding together coming together में जिसमें independent state साथ में आके एक country बनाते हैं और ऐसे में सारे states के पास बराबर power होती है और states के पास central government से ज्यादा powers होती है इस तरह के federalism है Australia, Switzerland और USA में holding together federation बनती है जब एक country अपने powers union government में और states government में बाती है India, Spain, Belgium में holding together federation है और ऐसे federation में central government के पास ज्यादा powers होती है as compared to state government so coming together में हमने देखा कि सारे states के पास बराबर power है तो क्या holding together में states के पास बराबर power नहीं होती यानि हमारे यहाँ कुछ states ज्यादा powerful हैं और कुछ states weak हैं let's see how जैसी you know what अभी कुछ साल पहले कितना ड्रामे होए थे जम्मू कश्मीर को लेके तो जम्मू कश्मीर को special status मिला था article 370 में उसको हटा दिया गया था 2019 में तो वैसे ही कुछ states हैं अभी भी जिनको constitution की article 371 में special status मिला हुआ है जैसे असम, अरुनाचल प्रदेश, नागलैंड और मीजोरम और यह special status मिला है उनको क्योंकि या तो यह area comparatively कम developed है या फिर यह area बहुत sensitive है और यहां का culture को बचाने के लिए हम इनको protect करना होगा तो कैसे protect करते हैं कि जो हम दूसरे states हैं इन सब जगा में हम लोग land या house नहीं खरीच सकते इसके लावा और भी कुछ और states है जिनके पास special status है और इसके साथ ही कुछ units एंडिया में जिनके पास बहुत ही कम powers है यह होता है union territory तो यह area छोटे होते हैं जिसके वज़े से इनका एक अलग state नहीं बना सकते और ना ही हम इसको किसी और state में मिला सकते तो union territories के पास state के जितना power नहीं होता central government involved होती है union territory को run करने के लिए तो किसी भी country में federal system है या नहीं उसके लिए हमको साथ चीज़े देखनी पड़ती है यह है federalism के features so let's see एक एक करके कि federalism के क्या-क्या features है number one there are two or more levels of government यानि government के दो या तीन level होते हैं इंडिया में जब हमारा constitution बनके ready हुआ था तब हमारे यहां दो tier थे government के एक था central government और दूसरा था state government बाद में हमने constitution में amendment किया यानि constitution में थोड़ा changes लाई और हम लोग में तीसरा level बनाया government था जो की था local government दूसरा feature है different tiers of government govern the same citizens but each tier has its own jurisdiction in specific matters of legislation, taxation and administration हम इसका क्या मतलब हो है let's see with an example so suppose आप अंदोर में रहते हों मध्यप्रदेश में तो आपको कौन-कौन गवान करेगा पहला तो central government करेगी क्योंकि आप इंडिया में रहते हों दूसरा आपकी state government करेगी मध्यप्रदेश की government क्योंकि आप मध्यप्रदेश में रहते हो और तीसरा है आपकी local government यानि municipal corporation of Indor तो यह तीनों level आपको ही govern कर रहे है इन तीनों क्या अलग-अलग काम है तीसरा feature है तो जैसे कि हमनों देखा तीनों level है government के और यह तीनों level क्या काम करेंगे यह सब बताया हुआ है constitution में as you know constitution के हिसाब से ही country चलती है constitution में यह बताना जरूरी है कि किस government की क्या काम है ताकि इस बात की surety हो कि जो power है states का यह central government उनको नहीं दे रही है बलकि constitution से उनको मिल रहा है क्योंकि अगर power suppose central government दे रही होती तो central government जब चाहे power ले लेती बट क्योंकि यह constitution में लिखा है तो यह power उनसे कोई छीन नहीं सकता तो हमारे यह constitution में तीन list दी गई है पहली list है union list as you can understand इसमें वो काम है जिसको की union government ही करेगी चीजें जो देश के लिए महत्वपूर्ण है जैसे देश की सुरक्षा, foreign affairs banking, communication या currency तो इन सब चीजों में हमें चाहे कि पूरे देश में same साला हो इसलिए union list में चीजें union government बनाती हैं दूसरी list है state list इसमें वो चीजें जिसका ध्यान state government देगी जैसे police, irrigation, local government, etc तीसरी list है जिसमें central और state government दोनों ही law बना सकती है इसे कहते हैं concurrent list इसमें आता है forest, marriage, adoption ये सब तो अब जब दोनों ही law बना रहे हैं तो ये हो सकता है कि state कुछ और चाहरा है central government कुछ और चाहरे है तो ऐसे में जब फरशानी होगी दोनों के law में तो central government का जो भी law है वो माना जाएगा आचा इन list में में भी सब चीजें नहीं लिखी हूँ तो internet, ये तो जब India independent हुआ तब तो था नहीं तो ये किसकी list में आएगा ये central government देखी है या state या तो जो भी चीजें इन list में नहीं लिखी हुई है उसको देखेगी union government union government के पास residuary subjects भी है residuary मतलब जो शेश है जो बचे हुए subject है वो सारे के सारे union government देखेगी fourth feature है fundamental provisions of the constitution cannot be unilaterally changed by one level of government such changes require the consent of both the levels of government यानि कि जो भी power state government को मिली हुई है constitution में ये central government नहीं ले सकती और अगर उनको कोई changes लाने है तो वो भी करना बहुत tough है change करने के लिए क्या करना होगा तो सबसे पहले central government को ये bill लाना होगा कि उनको क्या change करना है इस power sharing के structure में इसके बाद ये bill को pass होना पड़ेगा लोगसभा और राज़सभा दोनों में with at least two third majority नहीं नहीं इसके बाद ये जो बिलाएगा ये सारे states के पास जाएगा फिर ये state अपनी legislative assembly में इसके उपर बात करेंगे फिर इसके उपर vote करेंगे ऐसा नहीं है कि खाली एक दो state नहीं आप्रूफ कर दिया तो बस बिल बन गया नहीं बलकि आधे state को इसको accept करना होगा तब जाके changes आपाएंगे constitution में जो भी चाहिए थे तो ये बहुत ही जादा tough है so fifth feature है courts have the power to interpret the constitution and the powers of different level of government the highest court acts as an empire if disputes arise between different levels of government and the exercise of their respective powers तो क्योंकि federalism में power बटी हुई है central और state government में तो suppose कोई problem होती है दोनों के बीच में तो इसका निप्टारा करते है courts या तो supreme court या फिर high court sixth feature है federalism का sources of revenue for each level of government are clearly specified to ensure its financial autonomy तो सिफ पावर देना काफी नहीं है आपको चाहिए कि जो state government है उनके पास financial autonomy होई यानि कि उनको central government से पैसे नहीं मागने पड़े अपने काम के लिए वो खुद से कोई tax impose कर सके और अपने लिए revenue के खटा कर सके ताकि वो अपने state को अच्छे से चला सके seventh feature है that an ideal federal system has both aspects mutual trust and agreement to live together किसी भी federal system के दो उत्देश होते हैं पहला है कि country में unity रहे और दूसरा है कि इस unity के साथ जो हमारी diversity है उसको भी हम महत्व देते हैं तो ये दोनो objective पूरे हो इसके लिए center और states को आपस में trust होना बहुत जरूरी है और ये feeling होना जरूरी है कि हम सब भले ही कितने भी अलग हो बट हम एक ही देश के निवासी है How is federalism practiced? तो आपको क्या लगता है कि सिर्फ constitution में लिखी होने की वज़े से हमारे याँ इतना अच्छा से federalism practice किया जा रहा है बट ऐसा नहीं है ये इसकी वज़े से भी हमारे याँ अच्छे से चल रहा है क्योंकि हमारे याँ एक अच्छी vibrant democracy है चलो देखते हैं कि कैसे कैसे हम अपना federalism practice करते हैं linguistic states सबसे बड़ा test जो democratic politics का हुआ जब language की बात आई जब मैं independence मेरी तो हमारा इंडिया कुछ ऐसा दिखता था और 2021 में इंडिया कुछ ऐसा है तो कितने ज़ादा changes आई इंडिया में states का area change हो गया है boundary change हो गयी है नाम भी change हुए है तो पहले तो states को language की साबसे बातनी के लिए हमारे leaders ready नहीं थे वो कतरा रहे थे क्योंकि उनको लग रहा था कि ऐसा करने के वज़े से लोगों के बीच में differences आने शुरू हो जाएंगे और ऐसा करने के वज़े से हमारी country की unity को भी खतरा होगा like you know what क्या हुआ था Bangladesh पाकिस्तान से इसी लिए अलग हुआ था क्योंकि Pakistan Bangladesh की language को importance ही नहीं देता था तो हम लोग ने तो बहुत अच्छा किया कि हम लोग ने अपनी diversity को ध्यान में रखके language के हिसाब से हम लोग ने states बनाए language policy Indian Federation का दूसरा test था हमारी language policy को लेके Indian Constitution में किसी भी language को national language का दर्जा नहीं दिया गया है Hindi को बनाए गया है तो official language बनाए गया है बट Hindi सिर्फ 40% की mother tongue है इंडिया में तो Hindi के अलावा बाकी 21 languages को schedule languages में डाला गया है Constitution की और states की अपनी अलग-अलग official languages होती है ज्यादा तर state government का काम उनकी ही official language में होता है तो comparatively शिलंका में क्या हुआ था वहाँ पे शिन्हाला को national language बना दिया गया था हमारे यहां ऐसा नहीं किया गया हमारे यहां बहुत ध्यान पूरवक्त देखा गया कि अगर हमें हिंदी को spread भी करना है तो हमें किसी को बुरा नहीं feel कराना जब हमारा Constitution बना था तब उसमें लिखा हुआ था कि English का use as official language 1965 से बंद कर दिया जाएगा बट क्या हुआ जो non-hindi speaking states से उन्होंने ऐसा करने को मना कि उन्होंने बोला कि हम English का use करते रहना चाहते हैं In fact, Tamil लाड़ों में काफी protest हुए थे इसके वज़े से तो हमारे यहां हिंदी और English दोनों ही as official language use हो रही हैं Center-state relations Center-state relation बहुत ज़रूरी है क्योंकि उनके इस relationship की वज़े से हमारी country अच्छे से काम कर सकती है तो जब इंडिया इंडिपेंडेंट हुआ तो हमारे यहां Central Government में और ज्यादा ता States में Congress की ही Government बन रही है तो इस समय क्या हो रहा था कि जो State Government थी वो Central Government की ही बात मान रही थी वो अपने हिसाब से काम नहीं कर रहे थी बलके उनको जो भी करना हो था वो Central Government से पूच पूच के कर रहे थी और अगर ऐसा होता कि State Government किसी और पार्टी के है तो Union Government उस State Government को हटा देती थी तो इस ताइम पे Central Government अपनी पावर का मिस्यूस कर रहे थी और ये Federalism की Spirit से बिलकुल ही Opposite है बट ये 1990 के बाद बहुत Change हो गया क्योंकि इस समय अलग-अलग State में Regional Parties आ रहे थी और इस ताइम पे Center में Coalition Government बन रही तो इसकी वज़े से नई तरीके की Power Sharing सामने आई तो अब क्या था कि जो Center का Power था वो थोड़ा कम होने लगा और State की Autonomy की Respect होने लगी और ये Changes के साथ ही साथ Supreme Court ने Judgment दिया कि Central Government, State Government को randomly ऐसे हटा नहीं सकी तो इन सब चीजों के बाद Center और State के आपस में Relation काफी बदल गए हैं और हमारे यहां Federalism की Actual Practice अब होने लग दिया Decentralization in India हमने Government के 2 Tier के बारे में बात कर लिए अब हम 3rd Tier की बात करेंगे जो की है Local Government जब Power Central Government और State Government से Local Government को दिया जाता है इसे हम Decentralization कहते हैं Decentralization करने का Reason यह है कि कुछ चीज यह करने के लिए State या Central Government की नहीं बलकि Local Authority की ज़रूरत होती है जैसे अगर आपके रोड में गड़ा है तो आप सीधा Central Government या State Government के पास नहीं जाओगे बलकि आपने Local Government को बोलोगी कि प्लीज यह गड़ा ठीक करो साथी साथ यह भी है कि आपको अपने Local Area के बारे में आइडिया रहता है जैसे बिजली, पानी, स्कूल यह सब चीज़ें आपको चाहिए कि हमारी Local Government इन सब चीज़ों का ध्यान दे अक्चुल में डेमॉक्रिसी तब ही है जब लोगों का व्यू सामने आए तो सामने तब ही आएगा जब हम लोग Local Government की बात करेंगे Constitution जब बना था तब उसमें लिखा हुआ था कि Village में पंचायत बनानी चाहिए बट Constitution में पंचायत के Powers and all नहीं लिखे हुए थे और क्योंकि Powers नहीं हैं तो जो भी Local Government बनती थी उसकी Powers State के पास होती थी States का मन हो तो वो Local Government बनाए या States का मन नहीं हो तो वो Local Government नहीं बनाए Local Government की खुद की कोई Power नहीं थी तो जब कोई Power नहीं है तो Decentralization भी नहीं है Decentralization के लिए सबसे बड़ा कदम लिया गया था 1992 में जब Constitution को Amend किया गया और Local Government की क्या Powers हैं ये Constitution में लिखा गया We'll see कि क्या changes आएं इस Amendment के बाद पहला जो State Government के पास Power थी Local Government को लेके कि State Government चाहे तो election करवाए या ना करवाए उसकी जगा ये ज़रूरी हो गया कि Local Government की election हर कुछ साल में कराने ज़रूरी है और उसके लिए एक State Election Commission बनाया गया जिसका ये काम था कि पंचायत और Municipal Elections करवाए दूसरा कि इन Local Bodies में scheduled caste scheduled tribes और other backward classes के लिए seats reserved कर दी गई थी तीसरा है और इन seatों में one third seat women के लिए reserved कर दी गई थी चौता है कि इन State Government को अपनी कुछ powers और revenue भी Local Government से share करना होगा अब ये कितना share करना होगा ये अलग-अलग State में अलग-अलग है लोकल गावर्मेंट दो तरह की होती है एक होती है Rural Local Government और एक होती है Urban Local Government Rural Local Government को हम पंचायती राज कहते हैं पहले हम लोग Rural Local Government के बात कहते हैं हर गावं में या फिर अगर गावं छोटा है तो चार-पाश गावं को मिला के उनको हम वाड में बाट देते हैं और फिर इन वाड से एक-एक मेंबर चूस करते हैं और यह जो लोग चूस होते हैं यह होते है ग्राम-पंचायत के पाट और इन ग्राम-पंचायत का जो precedent होता है यह होता है सरपन्च और इनको फूरे गावं के लिए decision लेने होते हैं और यह जो काम करते हैं उसको देखती है Gram Sabha, Gram Sabha में वो लोग होते हैं जो भी 18 साल से बड़ी उम्र की होते हैं तो Gram Sabha देखती है कि Gram Panchaayat सही से काम कर रही है या नहीं जिसके लिए Gram Sabha को साल में at least दो तीन बार मिलना होता है तो ऐसा ही सेम अलग-अलग गाउ में होता है तो बहुत सारे ग्राम-पंचायत को मिला के हम बनाते हैं पंचायत समिती जिसको की ब्लॉक या फर मंडल भी कहते हैं और यह जो ब्लॉक है, इसके जो members होते हैं ये ग्राम-पंचायत के लोग चुंते हैं और फिर ये block बनाते हैं जिला परिशद, सबसे नीचे लेवल पे होता है पंचायद, इसके उपर होता है block पंचायद, फिर होता है जिला परिशद, इसको अलग-अलग नामों से बुलाते हैं अलग-अलग सेफ में, अब बात करते हैं urban local government की, Urban local government बड़े शहरों में होती है या फिर towns में होती है जो towns होते हैं वहाँ होती है municipality बड़ी cities में होती है municipal corporation दोनों में जो members होते हैं उनको लोगों ने चुना होता है municipality का head होते है municipal chairperson और municipal corporation के head होते है mayor बात करते हैं उत्तरप्रदेश की उत्तरप्रदेश बहुत बड़ा state है अब इस state को हम लोग district में बाटते हैं तो एक district में आपके urban local government और rural local government दोनों ही आते हैं तो हमारे यहाँ जो local government है इन में 36 lakh लोग से ज्यादा है तो जो हम लोग ने constitution में change लाके local government को power दी है इसकी वज़े से हमारे यहाँ decentralization better हुआ है साथ ही साथ अभी भी काफी problem है जैसे elections regularly होते हैं बट grams अब टाइम से नहीं बुलाई जाती बहुत सारी state government ने local government को अपनी power transfer नहीं की है नहीं local government के पास अभी financial autonomy है तो जितना भी तक हुआ है बहुत अच्छा है अभी हमें और आगे जाना है जब हमारे सारे गाउं अच्छे होंगे हमारे ब्लॉग भी अच्छे होंगे फिर हमारे डिस्ट्रिक अच्छा होगा और फिर हमारा देश भी अच्छा होगा So I hope आपको ये chapter समझ में आया हो If you liked the video, give it a big thumbs up and thank you so much for watching the video Have a great day, bye!